हलो में शालीनी हुवलीकर आप लोगों की फेवरेट तीचर तो आज है ना नवनीत हॉलिडे बूप वन मेंड का जो मैंने आप लोगों को स्थिखाया वाता पेज नंबर ट्वेंटी नजाए इडिशन में यह वाला तो एडिशन आप तूंही अगया है क्यूकि मुझे मैसेज आया है इसके लिए कि यह वाला एडिशन केरी ओवर वाला कैसे कलते है आप हमें बताईएगा तो मैं आपको एक बाद फिर से explain तरके बताती हूँ कि carry over के जो sum होते हैं वो कैसे करने चाहिए ही अब यह जो first वाला sum है 37 plus 13 तो अभी addition का मतलब होता है मिलाना तो अभी हम लोग addition करते है 7 plus 3 तो 7, 8, 9, 10 तो 10 हुआ तो 10 हुआ तो यह वाला है unit place और यह है tens का place तो जब हम लोग 10 लिखते हैं ना 10 तो 10 में यह है unit और यह है tens है ना तो यह जो unit number है उसे हम लोग लिखेंगे unit में और यह जो one है ना उसे हम लोग यहाँ पर लिखेंगे या यहाँ पर लिखो या उपर लिखो one ठीक है फिर जब हम लोग addition करते हैं तो one प्लस three four four add one five उस one को उसमें मिलाना भूलना नहीं है आपको ओके और उसी तरह से सेकेंड जुष्ण है 48 प्लस 14 48 प्लस sign देना भूलना मत 14 eight and four होते हैं twelve तो twelve में यह है unit यह है tense तो t हम लोग ने यहाँ पर लिखा unit place में यह tense है और यह जो one था tense में का यहाँ पर लिखा फिर four प्लस one five and one six तो answer हमें मिला है 62 two okay तो अभी आप लोग समझ गए होंगे अभी इसी तरह से 27 प्लस 56 27 प्लस 56 देन 6 प्लस 7 होते है 13 13 का 3 add one करना भूलना मत फिर one two three three and five eight तो हमें answer मिला 83 तो इसी तरह से यह वाले समझ जो है वो आपको करने है आपको easily समझ में आ गया है वैसे भी मैं basic mathematics अभी सिखाने वाली हूं बच्चों को फिर भूल जादे है बच्चे लोग छुटियों में तो फिर से एक बार में उन्हें याद दिलाती हूं हमेशा मैं देती रेती हूं ऐसे basic इन लोगों को ताकि वो भूले नहीं ठीक है तो भी multiplication, subtraction, division सब कुछ में सिखाने वाली हूं from basic ओके आप नए है में चनल पर तो subscribe कीजिए बीड़क एकन टैप कीजिए forward कीजिए अपने दोस्तों को relative को ताकि उन बच्चों का भी फाइदा हो ओके तो चलो देन all the best and bye bye